हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। चलिए आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी वीडियो लेके आई हूँ। देखिए, इससे पहले की वीडियोस में मैंने आपको मेजरिंग टूल एंड इक्विपमेंट्स के बारे में बताया था और आज जो मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ वो ड्राफ्टिंग एंड मार्किंग टूल के बारे में बताने वाली हूँ। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। जो लोग चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगेगी, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो को शेयर करिएगा। तो चलिए बताती हूँ आज मैं आप लोगों को L Scale के बारे में। देखिए, इसका फिगर भी देखिए, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। CITS और CITS entrance exam वाले ध्यान दीजिएगा, आईटीआई वाले स्टूडेंट, ये सभी चीज़ें आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं हम लोग L Scale. ये लकड़ी या लोहे व प्लास्टिक का बना होता है। देखिए, ये लकड़ी या लोहे या फिर प्लास्टिक, देखिए आप फिगर भी देख सकते हैं, आपके सामने फिगर भी है। प्लास्टिक का बना होता है, इसको गुनिया भी कहते हैं। देखिए, कई बार इसका दूसरा नाम भी पूछ लिया जाता है कि L Scale का दूसरा नाम क्या है, तो गुनिया भी इसे कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, इसकी एक भुजा 12 इंच तथा दूसरी 24 इंच की होती है। देखिए, ये एक साइड से क्या होता है 12 इंची और दूसरी साइड से कितना 24 इंची की होती है। प्रत्येक इंच में 8 पॉइंट के निशान लगे होते हैं। देखिए, हर एक इंच में क्या होते हैं, 8 पॉइंट के निशान लगे होते हैं। जैसे मैंने आप लोगों को इंच टेप के बारे में बताया था कि 8 पॉइंट के निशान होते हैं, उसी तरीके से यहाँ पे भी देखिए प्रत्येक इंच में यहाँ पे भी 8 पॉइंट के निशान लगे होते हैं। लोहे की गुनिया का प्रयोग लुहार, बढ़ई, राजमिस्त्री भी करते हैं। देखिए, लोहे की गुनिया का यूज़ लुहार, बढ़ई और राजमिस्त्री भी करते हैं। ध्यान दीजिएगा, लोहे की गुनिया का यूज़ कौन-कौन करता है। टेलरिंग में लकड़ी का, देखिए टेलरिंग में देखिए लुहार, बढ़ई, राजमिस्त्री ये किसका यूज़ करते हैं, लोहे की गुनिया का, ध्यान दीजिएगा। और टेलरिंग में लकड़ी का तथा प्लास्टिक की गुनिया का प्रयोग किया जाता है और प्लास्टिक की गुनिया का प्रयोग किया जाता है। इससे ब्राउन पेपर तथा ब्राउन पेपर पर तथा ब्लैक बोर्ड पर ड्राफ्टिंग का अभ्यास करते हैं। देखिए, इससे क्या होता है, ब्राउन पेपर पर हमको ड्राफ्टिंग करनी है या ब्लैक बोर्ड पर हमको ड्राफ्टिंग करनी है, उसकी प्रैक्टिस की जाती है। ध्यान दीजिएगा इस सभी चीज़ों का, क्योंकि ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट, सोचिए इम्पोर्टेंट नहीं मोस्ट इम्पोर्टेंट है। एक ही बार में लंबाई व चौड़ाई की लाइन 90 डिग्री के कोण पर खींची जा सकती है। देखिए, इससे हम क्या कर सकते हैं, लंबाई व चौड़ाई की लाइन 90 डिग्री के कोण पर हम एक ही बार में खींच सकते हैं। लंबाई और चौड़ाई दोनों खींची जा सकती है, क्योंकि ये एल शेप में होता है, क्योंकि ये एल शेप में होता है। देखिए, आप लोगों के सामने शेप भी दिखाई दे रही, फिगर भी है, आप लोग देख लीजिए। देखिए, ये एल शेप में है, ठीक है, इसीलिए इसका नाम भी L Scale ही है। देख रहे होंगे आप लोग। तो देखिए, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। वीडियो अच्छी लगेगी फिर कहती हूँ, वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर कंटिन्यू बने रहिए। इसी तरह की आपको और वीडियोस मिलती रहेंगी। और जिसने अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप लोग टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। और CITS entrance exam वाले जिनको 2023 में एंट्रेंस एग्जाम देना है वो लोग ध्यान दीजिए, फर्स्ट जनवरी से क्लासेस चलेंगी। जिसको भी क्लासेस ज्वाइन करना है दिए गए संपर्क नंबर पर संपर्क करके ऑनलाइन क्लासों को ज्वाइन करके पूरी की पूरी थ्योरी, मैथ, रीजनिंग पूरा डिटेल में पढ़ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए। Thank you.